राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को तहे दिल से नमस्कार करती हूँ। अब हम चातुर्मास के महात्म्य का 31वाँ अध्याय सुनेंगे। अब तक हमने 30 अध्याय सुने हैं। आशा करती हूँ आपको सभी अध्याय अच्छे लग रहे होंगे। अगर आपका कोई भी अध्याय सुनने से छूट गया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक छोड़ दूंगी, आप वहां से अपना छूटा हुआ अध्याय सुनकर पुण्य लाभ कमा सकते हैं। और अगर आपको यह अध्याय अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी चातुर्मास के महात्म्य को सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त हो और आपको इसका पुण्य लाभ मिले। और हमेशा की तरह आपसे एक करुण रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा आगे आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद। आइए अब हम चातुर्मास के महात्म्य का 31वाँ अध्याय सुनते हैं। जो मनुष्य चातुर्मास में स्नान, व्रत, दान करते हैं उसको 7 जन्मों तक गरीबी का मुंह नहीं देखना पड़ता। जो पूरे 4 मास में जल्दी सुबह उठकर पवित्र नदी में जाकर स्नान करते हैं तो उन्हें इसका अक्षय फल मिलता है। 1 सहस्त्र ब्राह्मणों को भोजन कराने से जो फल मिलता है वही फल चातुर्मास में स्नान करने से ही मिल जाता है। जो पुण्य वेद पाठी ब्राह्मण को गाय दान करने से मिलता है उससे भी 1000 पुण्य चातुर्मास के महात्म्य को सुनने से ही मिल जाता है। जो पुण्य गरीबों को दान करने, अन्न वस्त्र रुपया दान करने से मिलता है वही फल चातुर्मास में पंच देवताओं का पूजन करने से ही मिल जाता है। एक बार पितामह ब्रह्मा जी ने नारद मुनि से कहा था कि चातुर्मास में भूखों को भोजन कराने, प्यासों को पानी पिलाने और गरीबों जरूरतमंद लोगों को अन्न वस्त्र रुपया कंबल शैया दान करने से जो फल मिलता है उसके फल का वर्णन तो कोटि देवता भी करने में असमर्थ हैं। चातुर्मास में दान करने से मनुष्य को अगर पितृदोष है तो वह पितृदोष से मुक्त हो जाता है। अन्न दान के बराबर दूसरा कोई दान नहीं है। इस दान से न केवल मनुष्यों को तृप्ति मिलती है अपितु ब्राह्मणों, पितरों और देवताओं को भी संतुष्टि प्राप्त होती है। चातुर्मास की सभी एकादशियों का अगर व्यक्ति निर्जला रहकर व्रत करता है तो उसे ही नहीं बल्कि उसके वंश के 7 कुलों का उद्धार वह कर देता है। उस मनुष्य को सभी सिद्धियां सुलभ होती है। वह मनुष्य अगर कोयले में भी हाथ देता है तो वह सोना बन जाता है।
चातुर्मास की एकादशियों का फल एक हजार यज्ञ से भी अधिक फल देता है। जो फल भूमि दान, गौ दान, अन्न दान करने से मिलता है, वही फल चातुर्मास में भूखों को भोजन कराने, प्यासों को पानी पिलाने, गरीबों और निसहाय लोगों को अन्न वस्त्र रुपया दान करने से मिल जाता है। चातुर्मास में अन्न दान और तिल दान का भी बहुत महत्व है। इस मास में दोपहर के समय घर आए भिखारी और अतिथि को भोजन कराने का पुण्य सौ राजसूय यज्ञ करने जितना देता है। जो मनुष्य भक्ति पूर्वक सच्चे हृदय से चातुर्मास में स्नान, व्रत, दान पुण्य करते हैं, वे इस संसार के सभी सुखों को भोग कर मरने के बाद स्वर्ग के अधिकारी बन जाते हैं। वे इस संसार के आवागमन से मुक्त हो जाते हैं। उन्हें मरते समय की पीड़ा नहीं उठानी पड़ती। उनके लिए यम मार्ग सुगम हो जाता है और उन्हें लेने के लिए यमदूत नहीं बल्कि स्वयं विष्णुदूत पुष्पक विमान लेकर उन्हें लेने आते हैं। ईश्वर कहते हैं कि जो मनुष्य समस्त भाव को त्याग कर कर्म करते हैं वे जीवन मुक्त हो जाते हैं, अर्थात संसार में रहकर भी मुक्त रहते हैं। कर्म अर्थात नित्य और नैमित्तिक कर्म तो प्रत्येक मनुष्य को करने ही पड़ते हैं, परंतु कर्मों में लिप्त नहीं होना चाहिए और न ही उनसे किसी प्रकार के फल की इच्छा रखनी चाहिए। प्रत्येक कर्म भगवान विष्णु के अर्पण करके ही करना चाहिए। भगवान विष्णु को अर्पण करके प्रत्येक कर्म करने से मनुष्य को कर्म फल नहीं लगता। अतः कृष्ण भगवान को ही सब देवताओं में उत्तम तथा देवताओं में भी देवता मानकर उनके निमित्त ही सब कर्म करने चाहिए। वही शुभ कर्म माने जाते हैं। मनुष्य जब तक ही इस भूमंडल में जन्म लेता है तभी माता के गर्भ में आता है। जब तक भगवान की भक्ति प्राप्त नहीं होती, परंतु भक्त ज्ञान को प्राप्त होकर शीघ्र ही मुक्त हो जाता है। भगवान की भक्ति तथा ज्ञान योग से जो फल प्राप्त होता है वह अश्वमेध तथा वाजपेय यज्ञों से भी प्राप्त नहीं होता। जिसने इंद्रियों का दमन करके मन को वश में कर लिया, मानो उसने सारे संसार को जीत लिया। जिसने गुरु के उपदेश से सबको ब्रह्मपुत्र समा लिया, वह ज्ञानी बहुत शीघ्र मुक्ति को प्राप्त हो जाता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। इस प्रकार ज्ञानी कर्म करता हुआ ही परम पद को प्राप्त होता है।
धन, दौलत और खुशियाँ, सफलता, असफलता सब हमारे कर्मों का फल है। भूतकाल में हमने जो अच्छे बुरे कर्म किए हैं उसका फल हमें भोगना ही पड़ता है। भगवान की न्याय व्यवस्था बहुत सुनिश्चित है। अच्छा कर्म करने वालों को अच्छा फल और बुरा कर्म करने वालों को बुरा फल मिलता है। कल हमने जो कर्म किए हैं उसका फल हम आज भोग रहे हैं। हम खुद अपना भाग्य लिखते हैं। प्रत्येक मनुष्य को उसके भाग्य के अनुसार ही फल मिलता है। कर्मों का फल भोगे बिना मनुष्य को मुक्ति मिलना असंभव है। इंसान जो करता है उसे वही मिलता है। अच्छा कर्म करता है तो अच्छा फल और बुरा कर्म करता है तो उसे बुरा फल भोगना ही पड़ता है। पका हुआ फल कभी कड़वा नहीं निकलता, वह हमेशा मीठा ही निकलता है। कोई किसी के दुख का कारण नहीं होता, अपने ही कर्म होते हैं जिसकी वजह से दुख उठाने पड़ते हैं। आज हम जो कुछ भी हैं वो पिछले कर्मों की देन है, इसी को प्रारब्ध कहते हैं। लोभ, मोह और स्वार्थ से ऊपर उठे बिना सच्चे सुख की कल्पना नहीं की जा सकती। मेहनत से जो कमाया जाता है उसे ही श्री हरि की इच्छा समझनी चाहिए। लोभ, मोह, माया, डहा सभी दुख देने वाले हैं, इनसे बचना चाहिए। त्याग और परहित से बढ़कर कोई सुख नहीं। कभी किसी गरीब की मदद करें, प्यासे को पानी, भूखे को रोटी, अंधे को सड़क पार करा के जो सुख की अनुभूति मनुष्य को मिलती है उसका वर्णन तो कर ही नहीं सकते। किसी ने सही कहा है, कर्म वह आईना है जो हमें हमारा स्वरूप दिखाता है। इस संबंध में मैं आज आपको एक उदाहरण सहित एक कथा सुनाती हूँ। एक बार एक मनुष्य मार्ग में जा रहा था। उस मार्ग में उसे एक जामुन का पेड़ दिखाई दिया। जामुन का पेड़ देखा आंखों ने, लेकिन आंख वहां तक चलकर नहीं जा सकती। चलकर गए पैर, पैर जामुन तोड़ नहीं सकते थे, जामुन तोड़े हाथों ने। उसके बाद जामुन खाया मुंह ने, जामुन गया पेट में, लेकिन उस जामुन के पेड़ के मालिक ने मारा उस व्यक्ति के पीठ में, जबकि पीठ की तो कोई गलती ही नहीं थी, सारी गलती तो आंखों की थी, तो सजा भी आंखों को ही मिलनी चाहिए थी। तब उस व्यक्ति ने अपने गुरुजी से पूछा कि गुरु महाराज, जामुन देखा तो मेरी आंखों ने, मार फिर मेरी पीठ पर क्यों पड़ी? तब गुरु महाराज ने उस व्यक्ति से कहा कि पुत्र, सजा तो आंखों को ही मिली है। व्यक्ति ने पूछा कि कैसे गुरु महाराज? तो गुरु महाराज ने कहा कि पुत्र, माना कि डंडा तो पीठ पर पड़ा, लेकिन दर्द से रोई तो आंखें ही थी। अंत में सजा तो आंखों को ही मिली है। वह व्यक्ति गुरु महाराज के बताने पर अच्छे से समझ गया। मनुष्य स्वयं अपने कर्मों का स्वामी है। अपने कर्मों को ही हम विरासत में पाते हैं। जैसे शुभ अशुभ कर्म होंगे, परिणाम भी वैसे ही शुभ और अशुभ होंगे। भाग्य मनुष्य के अधीन है, वह जैसा चाहे अपना भाग्य बना सकता है। मनसा वाचा कर्मणा अर्थात कायिक, वाचिक और मानसिक। कायिक कर्म वे होते हैं जो दिखाई देते हैं, जैसे किसी को शारीरिक यातना देना, मारना इत्यादि। वाचिक में किसी के साथ गाली गलौज करना, अपशब्द बोलना, ये आते हैं। वाचिक में किसी के साथ गाली गलौज करना, अपशब्द कहकर उस व्यक्ति के मन को ठेस पहुंचाना, यह वाचिक कर्म कहे गए हैं। मानसिक कर्म अर्थात दूसरे के प्रति अपने मन में बुरी भावना रखना। जो मनुष्य इन कायिक, वाचिक, मानसिक कर्मों से बचता है वह अच्छे कर्म जरूर करता है। जिस व्यक्ति ने भक्ति द्वारा ज्ञान प्राप्त कर लिया उसके सब भ्रम दूर हो जाते हैं और क्षण मात्र में ही उसके सब पापों का नाश हो जाता है। इसलिए राग, प्रेम, द्वेष, क्रोध, आलस्य, लाभ आदि का त्याग करके जो सब जीवों पर दया करता है तथा अपने आचार विचारों को शुद्ध रखता है, वही योगी कहलाता है। इस ममता को जिसने त्याग रूपी अग्नि में जला दिया तथा क्रोध और लोभ को छोड़कर भगवान विष्णु के चरणों में जिसने अपना मन लगा लिया, उसी का जीवन धन्य है। इस प्रकार मनुष्य अपनी बुद्धि को निर्मल करके सदैव भगवान विष्णु की उपासना करना चाहिए। इसी से उसका जन्म सफल होता है। वही व्यक्ति इस संसार चक्र से छुटकारा पाकर जन्म मरण के दुख से छूट पाता है। चातुर्मास में द्वादशा अक्षर मंत्र के जपने से ब्रह्म आदि देवता तथा बड़े बड़े ऋषि मुनि ब्रह्म पद को प्राप्त होते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। महादेव जी कहते हैं कि हे पार्वती, यह कथा मैंने तुमको सुनाई। जो कोई भी चातुर्मास में इन व्रतों और नियमों को श्रद्धा से विधि पूर्वक करता है, वह इस संसार के समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद विष्णु पद को पाता है। यह जप तप नियम चातुर्मास में देवताओं को भी दुर्लभ है। चातुर्मास में सैकड़ों अश्वमेघ और हजारों वाजपेयी यज्ञ भी चातुर्मास के स्नान, व्रत और दान की बराबरी नहीं कर सकते।
इस अध्याय में आज मैं आपको एक पुरानी कहानी सुनाऊंगी। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि अगर हम कोई भी व्रत उपवास करते हैं, चाहे वह एकादशी हो, कार्तिक हो, सावन हो, चातुर्मास हो, अगर हम व्रत करते हैं तो उनका हमें सही समय पर विधि विधान से उद्यापन भी करना चाहिए। अगर उद्यापन नहीं किया जाता है तो इसका दोष अगले जन्म में भी भुगतना पड़ सकता है। इस कहानी को सुनने से आपको पूरा पता चल जाएगा। आइए अब हम यह एक पौराणिक सच्ची कहानी सुनते हैं। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक राजा वीरभद्र सिंह थे। उन्होंने अपने लड़के का विवाह अपने पड़ोसी मित्र राजा की लड़की राज राजेश्वरी के साथ किया। राजकुमारी राज राजेश्वरी बहुत सुंदर, सुशील, गुणवती और रूपवती थी। उसके अंदर सभी गुण विद्यमान थे। विवाह के बाद राज राजेश्वरी के माता-पिता ने खूब सारा दान दहेज दिया, साथ ही खूब सारी दासियां, बांदियां, हाथी, घोड़े, ऊंट, सोना, चांदी, कीमती आभूषण, रेशमी, सुनहरी, सोने चांदी के गोटों से जड़ी हुए वस्त्र भी दिए। क्योंकि राजकुमारी राज राजेश्वरी अपने माता-पिता की एकोएक लाडली संतान थी। ससुराल आने के बाद राज राजेश्वरी ने देखा कि ससुराल में सभी एक जगह बैठकर भोजन करते हैं, लेकिन नई राजकुमारी राज राजेश्वरी शादी के कई दिनों तक भी वह परिवार में किसी के भी साथ बैठकर भोजन नहीं करती थी। जब सब खाना खा लेते थे तब वह भोजन करती थी। राज राजेश्वरी के पति, सास ससुर, देवर देवरानी, जेठ जेठानी सभी ने यह सोचा कि नई बहू है, हमारे साथ भोजन करने में इसको शर्म आती होगी, इसीलिए यह अकेली भोजन करती है। इस बात को ससुराल में किसी ने भी सीरियस नहीं लिया। तब एक दिन की बात है, राजकुमारी राज राजेश्वरी ने सभी के खाना खा लेने के बाद महल की सभी दासियों को उसने रसोई घर से बाहर भेज दिया। अपने साथ दहेज में लाई हुई दासियों और बांदियों को ही वह रसोई में लेकर गई और खाना खाने की तैयारी करने लगी। इतने में ही राज राजेश्वरी के सास ससुर रसोई की तरफ आए और उन्होंने अपने नौकरों को रसोई के बाहर खड़े देखा तो उनसे पूछा कि तुम सब बाहर क्यों खड़े हो?
तब महल के सभी नौकर नौकरानी बोले कि हुजूर, जब से नई राजकुमारी जी आई हैं, जब वो खाना खाती हैं तो हमें सबको वो बाहर निकाल देती हैं। केवल अपने साथ दहेज में लाई हुई दासियों और बांदियों को ही रसोई घर में लेकर जाती हैं और खाना खाती हैं। सास ससुर को यह बात बड़ी अजीब लगी। राज राजेश्वरी के सास ससुर को यह बात बड़ी ही अजीब लगी तो वे रसोई घर की खिड़की में से झांक कर देखा। उन्होंने देखा कि राजकुमारी राज राजेश्वरी जमीन पर बैठी थी और दोनों हाथ ऊपर करके बोल रही थी, ए माई, मैंने सभी गली कूचड़ों की सफाई कर दी है, सभी नालियां साफ कर दी है और पूरी गली में मैंने झाड़ू लगा दी है। ए माई, मुझे बहुत भूख लगी है, मुझे खाना दो, खाने में मुझे दो रोटी दो, रोटी के ऊपर सब्जी दो। तब दासी ने राज राजेश्वरी को दो रोटियां दी और रोटी के ऊपर सब्जी डाल कर दी। तब राज राजेश्वरी ने हाथ में ही दोनों रोटियां ली और सब्जी तोड़ तोड़ कर खाने लगी। राजकुमारी राज राजेश्वरी के सास ससुर को यह बड़ा अजीब लगा। राज राजेश्वरी के सास ससुर उसी समय अपने सभी पुत्रों को और पुत्र वधुओं को लेकर आई और उनको वह दृश्य दिखलाया। तब राजकुमारी राज राजेश्वरी के सास ससुर, पति, जेठ जेठानी और देवर देवरानी रसोई में गए और उनसे इसका कारण पूछा। सबने कहा कि तुम जमीन पर बैठकर क्यों खाना खा रही हो? तुम टेबल कुर्सी के ऊपर थाली कटोरी में भोजन क्यों नहीं कर रही? तब राज राजेश्वरी ने किसी को भी इस बात का कोई उत्तर नहीं दिया। तब उसी समय राज राजेश्वरी के सास ससुर ने अपनी बहू के माता पिता को महल में बुलवाया और इस हरकत का कारण पूछा। तब राजकुमारी राज राजेश्वरी के माता पिता ने अपने सास ससुर और जवाई से माफ़ी मांगते हुए कहा कि हमने अपनी बेटी की इस सच्चाई को आपको नहीं बताया, इसके लिए आप हमें क्षमा कर दीजिए। तब राजकुमारी राज राजेश्वरी के माता पिता ने अपने सास ससुर और जवाई से कहा कि जब से हमारी बेटी समझदार हुई है तभी से यह जमीन पर बैठकर भोजन करती है और इसी तरह हाथ में दो रोटी और सब्जी लेकर हाथ में ही खाना खाती है। हमने कई बार इसे टेबल कुर्सी पर बैठाकर थाली और कटोरी में भोजन कराना चाहा, लेकिन जब भी हमने ज़बरदस्ती इसे भोजन थाली कटोरी में बैठाकर कराया तभी यह बीमार पड़ जाती है और उल्टियाँ करने लगती है। तब राज राजेश्वरी के सास ससुर और माता पिता ने इस समस्या का निराकरण करने के लिए काशी बनारस से एक ज्ञानी महात्मा जी को बुलाया और इसका कारण जानना चाहा। तब ज्ञानी महात्मा जी ने राज राजेश्वरी के हाथों की और मस्तक की रेखाएं पड़ी और थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करके राजकुमारी के पूर्व जन्म के कर्मों को वाचा। तब महात्मा जी ने राजकुमारी राज राजेश्वरी के माता पिता और सास ससुर को पूरी सच्चाई बताई कि राजकुमारी राज राजेश्वरी पूर्व जन्म में एक नीच कुल की महिला थी, लेकिन बड़ी ही धार्मिक प्रवृत्ति की थी। वह सब तरह के व्रत उपवास किया करती थी। वह एकादशी, पूर्णिमा, अमावस्या, चातुर्मास, सावन, कार्तिक, माघ मास, पुरुषोत्तम मास सभी के व्रत उपवास करती थी, लेकिन किसी भी व्रत का इसने अपने जीवन काल में उद्यापन नहीं किया। इसीलिए पूर्व जन्म का यह पाप दोष राजकुमारी में इस जन्म में रह गया। तब राज राजेश्वरी के माता पिता और सास ससुर ने महात्मा जी से इस दोष का निवारण पूछा। तब महात्मा जी बोले कि इस दोष का एक ही निवारण है। हर एक व्रत का अलग अलग उद्यापन करने पर पूरा साल लगेगा। उसके बाद राजकुमारी इस दोष से छूट जाएगी। तब राज राजेश्वरी के माता पिता और सास ससुर ने कार्तिक, बैसाख, माघ, एकादशी, पूर्णिमा, अमावस्या, करवा चौथ और सभी छोटी बड़ी तीज, चातुर्मास सभी के उद्यापन एक एक करके पूरे विधि विधान से धूमधाम से दान पुण्य करके किया। तब एक साल बाद राजकुमारी राजराजेश्वरी के पूर्व जन्म का यह दोष मिट गया और वह बिल्कुल सही हो गई। इस तरह अगर मनुष्य अपने जीवन काल में व्रत करता है, चाहे वह कोई सा भी व्रत हो, उसे उस व्रत का उद्यापन अपने जीवन काल में ही जरूर कर देना चाहिए। अगर हम एकादशी का व्रत करते हैं तो 26 एकादशी का व्रत करने के बाद उद्यापन कर देना चाहिए। कार्तिक का व्रत करते हैं तो कार्तिक व्रत की समाप्ति पर पूर्णिमा पर उसका उद्यापन करना चाहिए। चातुर्मास का स्नान और व्रत करते हैं तो 4 माह के बाद देवउठनी एकादशी के दूसरे दिन द्वादशी को चातुर्मास के व्रत का उद्यापन करना चाहिए। उद्यापन करने से ही उस व्रत का संपूर्ण फल प्राप्त होता है, नहीं तो इसका दोष अगले जन्म में भुगतना पड़ता है। तो हे भगवान, जैसे राजकुमारी राजराजेश्वरी को पूर्व जन्म की पीड़ा झेलनी पड़ी, ऐसी पीड़ा किसी को भी न झेलनी पड़े।
और बाद में राज राजेश्वरी को सब सुख मिला, वैसे सभी को मिले। कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह आज मैंने आपको चातुर्मास के महात्म्य का यह अध्याय सुनाया। साथ ही मैंने इसमें एक पुरानी कहानी सुनाई। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।